Hello friends, welcome to Root. दोस्तों आज के वीडियो लेक्चर में हम अण्‍डमान निकोबार द्वीपसमूह के महत्वपूर्ण एमसीक्यू क्वेश्चंस को यहाँ पर डिस्कस करेंगे, जहाँ से बार-बार एग्जाम में क्वेश्चन रिपीट होते हैं। इसके पहले वाले लेक्चर में या फिर प्रीवियस लेक्चर में बच्चों हमने इसी टॉपिक का पूरा थ्योरी सेक्शन डिटेल में डिस्कस किया था। तो यदि आपने थ्योरी वाला वीडियो इसका नहीं देखा है पहले आप थ्योरी वाला वीडियो देख लीजिए, उसके बाद आप यदि एमसीक्यूज को सॉल्व करेंगे तो आपको चीज़ें और अच्छे से समझ में आएंगी। ठीक है? इसके अलावा जो ये हमारा वीडियो लेक्चर रहेगा, जितने भी आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स होते हैं सभी एग्जाम के लिए बेनिफिशियल होने वाला है, तो आप वीडियो में अंत तक बने रहें। ठीक है, चलिए इसके अलावा वीडियो को पॉज करके आप आंसर भी दे सकते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन देख लेते हैं, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। टेन डिग्री चैनल या फिर दस डिग्री जो चैनल है ये किसको पृथक करता है? ठीक है, अच्छे से पढ़ाया था मैंने लास्ट लेक्चर में आपको। पहले ऑप्शन देख लेते हैं, अंडमान को निकोबार से, अंडमान को म्यांमार से, भारत को श्रीलंका से या फिर लक्षद्वीप को मालदीव से। इसका सही आंसर हो जाएगा ए, अंडमान को निकोबार से टेन डिग्री चैनल या फिर दस डिग्री चैनल पृथक करता है। ये मैंने आपको बताया था। ठीक है, अंडमान और निकोबार या फिर इसको ऐसा भी बोल सकते हैं छोटा अंडमान, छोटा अंडमान को, और इसके बाद आप यदि डीप में जाएंगे तो छोटा अंडमान और कार निकोबार, कार निकोबार को ten degree channel, ten degree channel separate करता है। ठीक है, लिटिल अंडमान और कार निकोबार या फिर अंडमान निकोबार, तो आपको याद रखना है। आगे बात करते हैं, अगला क्वेश्चन है अंडमान और निकोबार क्या है? ऑप्शन है बंगाल की खाड़ी के दो द्वीप हैं, बंगाल की खाड़ी में स्थित द्वीप समूह है, अरब सागर के द्वीप समूह है या फिर हिंद महासागर के द्वीप समूह है। तो मैंने आपको बताया था भारत में आपको दो द्वीप समूह देखने को मिलते हैं। यदि मैं यहाँ पर छोटा सा इंडिया का एक मैप बनाऊं इस प्रकार से, इस प्रकार से, तो यहाँ पर आपको बंगाल की खाड़ी देखने को मिलती है और यहाँ पर अरब सागर देखने को मिलता है। ठीक है, तो बंगाल की खाड़ी में जो हमारा द्वीप समूह है, भारत का सबसे बड़ा द्वीप समूह है जिसको हम बोलते हैं अंडमान निकोबार द्वीपसमूह। यहाँ पर छोटे बड़े द्वीप मिलाकर के सात सौ बहत्तर द्वीप हैं। ठीक है, तो ये सिर्फ दो द्वीप नहीं है अंडमान निकोबार, ये अनेक द्वीपों से मिलकर के बने हैं। ठीक है, तो बंगाल की खाड़ी में स्थित ये बच्चों द्वीप समूह है, ना कि सिर्फ दो द्वीप हैं। ठीक है, तो कंफ्यूज मत हो जाना, ए ऑप्शन में कई बार ऐसा दे देते हैं और आप बिना आगे के ऑप्शन पड़े हुए इसको टिक कर देते हैं और फिर आपका जो आंसर है वो गलत हो जाता है। ठीक है, तो बंगाल की खाड़ी में स्थित ये द्वीप समूह है, करीब पाँच सौ बहत्तर island छोटे बड़े यहाँ पर स्थित हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है अंडमान और निकोबार द्वीपसमूह का जो सर्वोच्च शिखर है, पल्याण शिखर या फिर सैडल पीक, ये कहां पर स्थित है? सैडल पीक की बात की जा रही है। बृहद निकोबार, मध्य अंडमान, लघु अंडमान या फिर उत्तरी अंडमान। तो जो नॉर्थ अंडमान है बच्चों, अंडमान निकोबार का सबसे उत्तरी island या फिर सबसे नॉर्थ में स्थित island द्वीप है, उस पर ही इसका सर्वोच्च शिखर सैडल पीक, इसको हम क्या बोलते हैं? सैडल पीक।
या फिर इसका एक और नाम है पल्याण शिखर, है ना। 732 मीटर बच्चों इसकी ऊंचाई है, आपको याद रखना है। ये अंडमान निकोबार की सबसे ऊंची चोटी है या फिर Andaman island group of island है उसकी सबसे ऊंची चोटी है, उत्तरी अंडमान में ये स्थित है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, भारत के किस द्वीप का उद्गम ज्वालामुखी से हुआ है? ज्वालामुखी द्वीप कौन सा है? Barren island, Car Nicobar, Little Andaman या फिर उत्तरी अंडमान। तो जो बैरन island है बच्चों, अंडमान द्वीप समूह में आपको देखने को मिल जाएगा। बैरन island एक पूरा का पूरा द्वीप है जो कि ज्वालामुखी के द्वारा निर्मित है और पूरे दक्षिण एशिया का एकमात्र एक्टिव वॉल्केनो है, एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है। सक्रिय ज्वालामुखी क्या होता है? जिससे हमेशा उद्गार होता रहता है। 2005 में इसमें उद्गार देखने को मिला था और 2005 से अभी तक इससे गैसें और लावा निकल रहा है, धुआं इससे निकल रहा है, ठीक है। तो बैरन island एक कैसा है? एक्टिव वॉल्केनो है, ठीक है, सक्रिय ज्वालामुखी। और एक और है सुसुप्त ज्वालामुखी जिसका नाम है नारकोंडम, ठीक है। तो आपको याद रखना है नारकोंडम और बैरन दोनों आसपास ये दो ज्वालामुखी आपको देखने को मिलते हैं। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की सबसे अधिक ऊंचाई वाली चोटी कौन सी है? ठीक है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंचाई वाली चोटी अभी हमने डिस्कस किया, तो इसका आंसर पहले हम ऑप्शन देख लेते हैं, Saddle Peak, Mount Thuillier, Mount Diablo या फिर माउंट कोयले। तो सैडल पीक है ना, उत्तरी अंडमान में, अभी हमने एक और क्वेश्चन इससे रिलेटेड डिस्कस किया, नॉर्थ अंडमान द्वीप में सैडल पीक स्थित है जो कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी है। 732 मीटर बच्चों इसकी हाइट है, आपको याद रखना है, ठीक है, हाइट भी याद रखनी है, यहां से भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन है, बैरन द्वीप अवस्थित है तो कहां अवस्थित है? बंगाल की खाड़ी, अरब सागर, भूमध्य सागर या फिर चीन सागर। तो ऑब्वियसली बात है अंडमान निकोबार में ये स्थित है, तो बंगाल की खाड़ी में ही ये स्थित है बैरन द्वीप या फिर बैरन island. ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं बच्चों, है ना, बहुत ज्यादा क्वेश्चन यहाँ से बनेंगे नहीं, जो जो भी क्वेश्चन थे थ्योरी में मैंने आपको अच्छे से पढ़ाया था, तो थ्योरी वाला लेक्चर आप जरूर देख लेना एक बार। इसके अलावा अंडमान निकोबार द्वीप समूह में द्वीपों की लगभग संख्या कितनी है? तो यहाँ पर बच्चों ऑप्शन देख लो पहले, 200, 240, 572 या फिर 250। तो लगभग 572 island या फिर द्वीप हैं, छोटे बड़े द्वीपों को मिलाकर यहाँ पर लगभग 572 द्वीप हैं। और ये भारत का सबसे बड़ा द्वीप है, द्वीप समूह है, भारत का सबसे बड़ा द्वीप समूह है जो अंडमान, जो बंगाल की खाड़ी में स्थित है, आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन को डिस्कस करने से पहले यदि आप एसएससी की तैयारी कर, कर रहे हैं तो आप हमारे 2022 के एसएससी टारगेट बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर जितनी भी हमारी एक्सपर्ट फैकल्टी है आपको टीच करेगी, गाइड करेगी, अलग अलग सब्जेक्ट जैसे इंग्लिश हो गया, मैथ्स हो गया, रीजनिंग हो गया, जीके जीएस हो गया, ठीक है। तो आप Root application को डाउनलोड कीजिए, वहाँ विजिट कीजिए और वहाँ पर सारी डिटेल आपको देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा बच्चों यदि आप D S S S C coupon code को अप्लाई करते हैं तो आपको एक्स्ट्रा पाँच सौ रुपये का यहाँ पर डिस्काउंट देखने को मिलता है। तो कूपन कोड को अप्लाई करना मत भूलना, डी एस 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 सी ये एक कूपन कोड है, है ना। इसके अलावा यदि आप मुझसे पर्सनल ज्योग्राफी पढ़ना चाहते हैं, वर्ल्ड ज्योग्राफी हो, इंडियन ज्योग्राफी हो, फिजिकल ज्योग्राफी हो, तो एक ज्योग्राफी का फाउंडेशन बैच Root application पर मेरा जो लाइव है, वहां पर आप मुझसे पढ़ सकते हैं। इंडिविजुअल यदि आप ज्योग्राफी भी पढ़ना चाहते हैं तो ये फैसिलिटी भी आपको दी गई है। करना क्या है, Root application को डाउनलोड करना है प्ले स्टोर से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी और वहां पर सारी डिटेल आप देख सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा इंडिविजुअल अलग अलग सब्जेक्ट भी वहां पर लाइव हैं बच्चों, जैसे इंग्लिश हो गया, मैथ्स हो गया, हिस्ट्री हो गया, पॉलिटी हो गया, तो ये सारे सब्जेक्ट भी इंडिविजुअल आप अलग अलग एक्सपर्ट फैकल्टी के थ्रू पढ़ सकते हैं। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सैडल पीक की हाइट कितनी है? ठीक है, सैडल पीक की हाइट पूछी जा रही है यहाँ पर, तो ऑप्शन है 700 मीटर, 850 मीटर, 732 मीटर या फिर 1000 मीटर। जो सैडल पीक है इसकी हाइट कितनी है बच्चों? लगभग यहाँ पर 732 मीटर। ठीक है, 732 मीटर इसकी हाइट है, आपको याद रखना है। सैडल पीक जो कि अण्‍डमान निकोबार island की सबसे ऊंची चोटी है, आपको याद रखनी है। उत्तरी अंडमान में ये स्थित है ना। चलिए अगला क्वेश्चन है, अण्‍डमान निकोबार द्वीपसमूह का सबसे बड़ा island कौन सा है? अंडमान निकोबार जो island है, द्वीप समूह है, इसका सबसे बड़ा island या फिर द्वीप, लिटिल अंडमान, उत्तरी अंडमान, कार निकोबार या फिर मध्य निकोबार, मध्य अंडमान। तो जो मिडिल अंडमान है बच्चों, मिडिल अंडमान या फिर जो मध्य अंडमान है, ये पूरे अंडमान निकोबार का सबसे बड़ा island है। जैसा कि मैंने आपको बताया था, यहाँ लगभग 572 छोटे बड़े island हैं, द्वीप हैं, उसमें से सबसे बड़ा island कौन सा है? तो मध्य अंडमान, ठीक है, जो कि अंडमान ग्रुप ऑफ island का सबसे बड़ा और पूरे Andaman Nicobar group of island का सबसे बड़ा island है। अगला क्वेश्चन है, डंकन पास कहां पर अवस्थित है? डंकन पास ऑप्शन है दक्षिणी अंडमान, लिटिल अंडमान, उत्तरी अंडमान, मध्य अंडमान, दक्षिणी अंडमान व कार निकोबार के मध्य में और उत्तरी अंडमान व कोको द्वीप के मध्य में। तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चों, जो दक्षिण डंकन पास है ये दक्षिणी अंडमान व लिटिल अंडमान के मध्य में स्थित है, आपको याद रखना है। ठीक है, कहां पर स्थित है? दक्षिणी अंडमान और लिटिल अंडमान। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, कई बार यहाँ से क्वेश्चन आता है। ये करीब 45 किलोमीटर चौड़ा एक रास्ता है जो कि अंडमान सागर और बंगाल की खाड़ी को कनेक्ट करता है। ठीक है, इसके अलावा दक्षिणी अंडमान का एक रटलैंड द्वीप है, कौन सा? रटलैंड, रटलैंड द्वीप है या फिर रटलैंड island है। ये किसके अंतर्गत आता है? यहाँ पर दक्षिणी island, यहाँ पर दक्षिणी अंडमान मिलेगा, यहाँ पर आपको रटलैंड island मिलेगा और यहाँ पर आपको लिटिल अंडमान देखने को मिलेगा। तो इनके मध्य में ये आपको पूरा डंकन पास देखने को मिलेगा। ठीक है, यहाँ पर आपको अंडमान सागर, अंडमान सागर देखने को मिलेगा और यहाँ पर आपको बंगाल की खाड़ी देखने को मिलेगी। ठीक है, तो बंगाल की खाड़ी और अंडमान सागर को ये कनेक्ट करता है और रटलैंड island और लिटिल अंडमान को ये सेपरेट करता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, कोको चैनल कहां पर स्थित है? कोको चैनल तो ये भी मैंने आपको बताया था, कोको चैनल म्यांमार के अंतर्गत आता है।
तो कोको द्वीप और मध्य अंडमान, कोको द्वीप और उत्तरी अंडमान के मध्य में, कोको द्वीप व दक्षिणी अंडमान के मध्य में, कोको द्वीप व कार निकोबार के मध्य में, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा कोको द्वीप समूह और नॉर्थ अंडमान, उत्तरी अंडमान के मध्य में। बी आंसर इसका सही हो जाएगा। मैंने बताया था कोको जो ग्रुप ऑफ island है बच्चों, कोको ये म्यांमार के अंतर्गत आता है और यहां पर आपको उत्तरी अंडमान, अंडमान निकोबार का सबसे उत्तरी island उत्तरी अंडमान देखने को मिलेगा। और इसके बीच में जो ये जलीय निकाय है इसको हम बोलते हैं कोको चैनल, है ना, कोको चैनल। तो ये आपको याद रखना है, या इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी। अभी हम अंडमान निकोबार या फिर अंडमान द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी सैडल पीक को डिस्कस कर रहे थे। अब क्वेश्चन आया है निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी। सैडल पीक ये तो पूरे अंडमान निकोबार की है, है ना। सनमेद शिखर, माउंट थुलियर या फिर पारसनाथ। तो जो माउंट थुलियर है बच्चों, ठीक है, माउंट थुलियर ये निकोबार द्वीप समूह, जो दक्षिण में निकोबार द्वीप समूह है उसकी सबसे ऊंची चोटी है, आपको याद रखना है। 642 मीटर इसकी हाइट है, मतलब दूसरी सबसे ऊंची चोटी आप बोल सकते हैं अंडमान निकोबार की, ठीक है। ओवरऑल सैडल पीक सबसे ऊंची चोटी है, वो आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। ग्रेट चैनल स्थित है, ग्रेट चैनल कहां पर स्थित? तो ग्रेट निकोबार और इंडोनेशिया के मध्य में, कार निकोबार व ग्रेट निकोबार के मध्य में, कार निकोबार व इंडोनेशिया के मध्य में, या फिर अंडमान व निकोबार के मध्य। तो जो ग्रेट चैनल है बच्चों, ये ग्रेट चैनल और इंडोनेशिया के मध्य में स्थित है। देखिए सबसे दक्षिण में आप देखेंगे तो great Nicobar, great Nicobar island देखने को मिलेगा। यहां पर ही आपको इंदिरा पॉइंट, यहां पर ही आपको इंदिरा पॉइंट देखने को मिलेगा, भारत का सबसे सुदूरस्थ दक्षिणी बिंदु, ठीक है। और यहां पर आपको सुमात्रा देखने को मिलेगा जो इंडोनेशिया का island है। तो सुमात्रा इंडोनेशिया व ग्रेट निकोबार के मध्य में ग्रेट चैनल है, आपको याद रखना है, जो कि ग्रेट ग्रेट निकोबार और सुमात्रा को अलग करता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन भारत में ज्वालामुखी द्वीप है द्वीप है? लिटिल अंडमान, लिटिल निकोबार, बैरन द्वीप या फिर ग्रेट निकोबार। तो जो बैरन द्वीप है बच्चों, अंडमान island के, अंडमान ग्रुप ऑफ island के अंतर्गत आता है बैरन द्वीप। तो यहाँ पर ही आपको एक मतलब बैरन द्वीप इसी के अंतर्गत आता है जो कि ज्वालामुखी के द्वारा निर्मित है, ज्वालामुखी द्वीप है, एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है दक्षिण एशिया का या फिर पूरे भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी है। अगला क्वेश्चन है, सेंटिनल जनजाति कहां पर निवास करती है? अंडमान द्वीप समूह में, निकोबार द्वीप समूह में, लक्षद्वीप में या फिर मालदीव में। तो जो अंडमान द्वीप समूह है बच्चों, यहाँ पर ही आपको दक्षिणी अंडमान के पश्चिम में, रटलैंड द्वीप के पश्चिम में आपको एक सेंटिनल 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 island देखने को मिलता है, सेंटिनल द्वीप देखने को मिलता है। यहाँ पर एक सेंटिनल जनजाति निवास करती है, जो करीब यहाँ पर ऐसा अध्ययन किया गया है कि 2000 सालों से यहाँ पर निवास कर रही है, जो कि बाहरी दुनिया से बिल्कुल डिस्कनेक्टेड है, बाहरी दुनिया से कोई भी इनका बातचीत नहीं है, ठीक है। यदि कोई बाहरी दुनिया का आदमी इनसे बात करने भी आता है, कनेक्ट भी होता है, तो वो उनको कनेक्ट होने नहीं देते हैं, ठीक है। यहाँ पर ये कई लोगों की हत्या भी कर चुके हैं जिन्होंने बात करने की कोशिश की है। कुछ अमेरिकों की भी, अमेरिकी नागरिकों को भी इन्होंने हत्या की है जो इनसे बात करने की कोशिश जिन्होंने की थी। तो आपको याद रखना है, सेंटिनल जनजाति अंडमान द्वीप समूह में एक सेंटिनल island है, वहां पर ही निवास करती है। छोटे छोटे कद के ये होते हैं, काफी टाइम से यहाँ पर निवास कर रहे हैं। इसके अलावा भारत का सबसे छोटा नेशनल पार्क कहाँ पर स्थित है? ठीक है, तो सबसे छोटे नेशनल पार्क अंडमान निकोबार में ही स्थित है। पहले ऑप्शन देख लेते हैं, मध्य प्रदेश, लक्षद्वीप, अंडमान निकोबार या फिर पश्चिम बंगाल। तो अंडमान निकोबार island में भी में ही सबसे छोटा नेशनल पार्क जिसका नाम है South Button National Park. South Button National Park 0.03 वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल पर यह फैला हुआ नेशनल पार्क है, पूरे भारत का सबसे छोटा नेशनल पार्क है, ठीक है, अंडमान निकोबार में देखने को। तो बच्चों ये थे हमारे 16 एमसीक्यूज, महत्वपूर्ण एमसीक्यूज, जहां से भी बार बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इससे बाहर क्वेश्चन नहीं जाएगा यदि अंडमान निकोबार से पूछेगा। सारे महत्वपूर्ण क्वेश्चन मैंने आपको यहाँ पर कवर करा दिए हैं। इसके पहले मैंने थ्योरी भी डिटेल में कवर करा दी थी, ठीक है। इसके अलावा यदि आपको आज का वीडियो लेक्चर पसंद आता है तो वीडियो को प्लीज लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें, और आप मुझसे ज्योग्राफी पढ़ना चाहते हैं तो पर्सनल ज्योग्राफी भी पढ़ सकते हैं Root application पर, ठीक है। तो मिलेंगे अगले बेहतर लेक्चर में, तब तक अपना ख्याल रखें और पढ़ते रहें। जय हिंद, बाय बाय।